गुड इवनिंग गाइस, मैं पूजा आप सभी का स्वागत करती हूँ ram ias में। तो कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप एकदम बढ़िया होंगे। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज जो हम पढ़ने वाले हैं इस क्लास के अंतर्गत नई कविता और साठोत्तरी, यानी कि हम कह सकते हैं कि नई कविता और समकालीन कविताएँ वगैरह हैं, और जो आ, कह सकते हैं कि जो विमर्श वगैरह है, यानी कि हम दलित विमर्श की बात करें, नारी विमर्श की बात करें, तो इन सारी चीज़ों के बारे में जो है आज हम इस क्लास के अंतर्गत, इस सेशन के अंतर्गत जो है हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं नई कविता के बारे में। यानी कि जब हमने आधुनिक काल के अंतर्गत नई कविता के बारे में जो है आज हम पढ़ने वाले हैं। जब हमने आधुनिक काल की शुरुआत करी थी तो शुरुआत में जो है हमने देखा था कि आधुनिक काल जो है वो कब से कब तक चलता है और आधुनिक काल के अंतर्गत जो है हम कौन-कौन से युग पढ़ने वाले हैं, कौन से युग का जो समय है वो कब से कब तक माना जाता है, किस कवि के नाम पर जो है युग का नाम पड़ा है और कौन से आ, हम कह सकते हैं कि कौन से युग में जो है क्या सुधार किए गए हैं, किन चीज़ों पर जो है बल दिया गया है, तो इन सारी चीज़ों के बारे में जो है हमने बात करी थी। ठीक है, तो हमने आधुनिक काल के अंतर्गत भारतेंदु युग, द्विवेदी युग और छायावाद और प्रयोगवाद प्रगतिवाद के बारे में जो है हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है। और आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो नई कविता, नई कविता और समकालीन कविता के बारे में जो है आज हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं नई कविता के बारे में। अगर हम नई कविता के बारे में यहाँ पर देखते हैं तो आपके दिमाग में सबसे पहला प्रश्न आ रहा होगा कि आखिर अभी तक जो चीज़ें हमने आधुनिक काल के अंतर्गत पढ़ी हैं तो उनसे अलग हमें यहाँ पर क्या पढ़ना है और इसका जो समय है वो कब से कब तक माना जाता है, कौन-कौन से कवि जो है इसके अंतर्गत आते हैं, किन चीज़ों पर जो है यहाँ पर सुधार किया गया है, किन चीज़ों पर जो है यहाँ पर बल दिया गया है, कौन सी चीज़ें जो है यहाँ पर महत्वपूर्ण रही हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है आपके दिमाग में आ रही हैं। ठीक है, चलिए अगर हम नई कविता के बारे में देखते हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि नई कविता आखिर कहते किसे, नई कविता इसका नाम क्यों पड़ा। ठीक है, तो 1950 के बाद की जितनी भी कविताएँ हो रही थी, जितनी भी कविताएँ लिखी जा रही थी, तो उन्नीस से उन्नीस सौ पचास के बाद जो है नई कविता का जो आ, हम कह सकते हैं कि जो नया रूप है वो हमारे सामने उभर करके आता है। और प्रयोगवादी कविता जो है, प्रयोगवादी कविता ही विकसित होकर के जो हम कह सकते हैं कि नई कविता जो है वो कहलाने लगी है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो है आपको याद रखनी है। देखिए कहीं कहीं पर जो है ये भी आ सकता है, यानी कि हम कह सकते हैं कि 1950 के बाद यानी कि स्वतंत्रता के बाद जितनी भी कविताएँ लिखी जा रही थी तो वो जो है वो नई कविता के रूप में जो है वो हमारे सामने उभर के आ रही थी। ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक चीज़ याद रखनी है कि नई कविता जो 1950 के बाद, यानी कि हम कह सकते हैं कि स्वतंत्रता के बाद जो कविताएँ लिखी जा रही थी, जो स्वतंत्रता के बाद जो चीज़ें जो है वो लिखी जा रही थी, वो जो है नई कविता के रूप में, नई कविता के रूप में जो है वो हमारे सामने उभर के आती थी, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पर याद रखनी है। और हाँ, यहाँ पर आपको एक चीज़ और याद रखनी है कि प्रयोगवाद, प्रगतिवाद और छायावाद और द्विवेदी युग और आ, हम कह सकते हैं कि भारतेंदु युग से यहाँ पर आपको अलग क्या पढ़ना है, अलग यहाँ पर जो है आपको क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं, क्या सुधार यहाँ पर जो है आपको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो लघु मानववाद की प्रतिष्ठा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, और प्रयोगों में नवीनता यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, क्षणवाद को महत्व यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, अनुभूतियों अनुभूतियों का वास्तविक चित्रण आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, और कुंठा, संत्रास, मृत्यु बोध जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ पर नई कविता के अंतर्गत जो बिंब हैं, तो बिंबों के बारे में अगर हम बात करें तो इन आधुनिक युग के जितने, आधुनिक काल के अंतर्गत जितने भी युग हैं, इसकी अगर हम बात करें तो इन सभी युगों से अलग यहाँ पर जो है बिंबों को लेकर के जो है यहाँ पर बात करी गई है, ठीक है। यहाँ पर जो रचनाएं हैं वो व्यंग्य प्रधान रचनाएं जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। अति यथार्थता जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, पलायन की प्रवृत्ति यहाँ पर जो है आपको देखने को मिलेगी, वैयक्तिकता, निराशावाद और बौद्धिकता, ये सारी चीजें जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि जैसे हमने बात करी थी कि भारतेंदु युग, द्विवेदी युग और जितने भी यानी कि हम कह सकते हैं कि आधुनिक काल के अंतर्गत जितने भी हमने युगों की बात करी थी, तो हमने देखा था कि कौन से युग का नाम जो है किस कवि के नाम पर जो है पड़ा है और कौन कौन से किस युग के कौन कौन से कवि हैं, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में जो है हमने बात करी थी। तो इसी प्रकार हम यहाँ पर देखते हैं कि नई कविता के कवि, आगे बाकी हम सारी चीज़ें देखेंगे। तो नई कविता के कवि कौन कौन से हैं, नई कविता के कवि, नई कविता के कवियों की अगर हम बात करें तो नई कविता के जो कवि हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे भवानी प्रसाद मिश्र, भवानी प्रसाद मिश्र। इनकी अगर हम रचनाओं की बात करें तो इनकी रचनाएं हैं सन्नाटा, गीत फरोज, इनकी रचनाएं वगैरह भी जो है आपको याद रखनी है, सन्नाटा और गीत फरोज, गीत फरोज, ठीक है। तो ये जो है भवानी प्रसाद मिश्र की रचनाएं हैं। और दूसरे कवि आपके आते हैं नई कविता के कुंवर नारायण, दूसरे कवि हैं कुंवर नारायण।
कुंवर नारायण के अगर हम कवियों की बात करें, सॉरी रचनाओं की अगर हम बात करें तो इनकी रचनाएं हैं चक्रव्यूह, आमने सामने कोई दूसरा नहीं, ठीक है। तो ये जो है ये कुंवर नारायण की रचनाएं हैं। देखिए जितने भी चीज़ें हैं आपको पीडीएफ के अंदर अंदर जो है ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। अगले कवि हैं नई कविता के, अगले कवि हैं शमशेर बहादुर सिंह। इनकी जो रचनाएं हैं, इनकी रचनाएं हैं काल तुझसे होड़ है मेरी, ठीक है। तो ये जो है ये शमशेर बहादुर सिंह की रचना है। अगले कवि हैं जगदीश गुप्त, इनकी रचनाएं हैं नाव के पांव। और अगले कवि हैं दुष्यंत कुमार। दुष्यंत कुमार की रचनाएं हैं सूर्य का स्वागत, आवाज़ों के घेरे, साय में धूप, ठीक है। श्रीकांत वर्मा अगले कवि हैं और इनकी जो रचनाएं हैं दिनारम्य, भटका मेघ, माया दर्पण और मखर, ठीक है। अगले कवि आपके आ जाते हैं रघुवीर सहाय और इनकी जो रचना है हंसो हंसो जल्दी हंसो, आत्महत्या के विरुद्ध। देखिए ये जो चीजें हैं कभी कभी जो है कवियों के बारे में जो है आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि कौन से कवि जो है किस युग के हैं, ठीक है, कौन सी रचना जो है किस कवि की है, मिलान करने के लिए ही जो है आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ, आ, आ जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर याद रखनी है। अगले कवि हैं आपके रघुवीर सहाय, इनकी रचना है हंसो हंसो जल्दी हंसो, ठीक है। अगले कवि आपके आ जाते हैं नरेश मेहता, ठीक है। नई कविता के जो अगले कवि हैं वो नरेश मेहता और इनकी कविता है वन पंखी और सुनो सुनो और बोलने दो चीड़ को उत्सव, ठीक है। तो ये जो है ये नरेश मेहता की रचनाएं हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर याद रखनी है, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पर देखते हैं, देख लेते हैं थोड़ा सा कि नई कविता का आरंभ जो है वो कब से हुआ है। जैसा कि अभी हमने देखा कि 1950 के बाद की जो रचनाएं हो रही थी, जो 1950 के बाद यानी कि हम कह सकते हैं कि जो स्वतंत्रता के बाद की जो कविताएं वगैरह जो चीज़ें जो है वो लिखी जा रही थी वो जो है वो नई कविता के रूप में हमारे सामने जो है उभर करके आ रही थी, ठीक है। उन्हें जो है नई कविता का नाम जो है दिया गया है, ठीक है। तो यही यहाँ पर कहा गया है कि नई कविता जो है वो छठे दशक की कविता है और अज्ञेय हैं कवि, इन्होंने उन्नीस सौ इक्यावन में दूसरा सप्तक जो है, दूसरे सप्तक का प्रकाशन इन्होंने इन्होंने जो है किया है और यहीं से प्रयोगवाद नई कविता के रूप में जो है वो परिवर्तित होता है, ठीक है। कुछ इतिहासकारों की ये भी राय है कि उन्नीस सौ चौवन में जगदीश गुप्त की पत्रिका थी नई कविता, तो इन्होंने कहा है, कुछ कवियों ने कहा है कि जगदीश गुप्त की पत्रिका nayi kavita के प्रकाशन से nayi kavita का आंदोलन जो है वो प्रारंभ हुआ, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है यहाँ पर आपको याद रखनी है। अब हम यहाँ पर देखते हैं nayi kavita की काल सीमा, यानी कि nayi kavita का जो समय है वो कब से कब तक माना है, ठीक है। nayi kavita की जो काल सीमा है इसको लेकर के का, काफी विद्वानों में जो है वो मतभेद है। आ, कई विद्वान जो है वो अपने अपने हिसाब से, यानी कि अपने अपने मत के हिसाब से जो है अपने अपने मत ये जो है इनकी काल सीमा को लेकर के जो है देते हैं, ठीक है। एक कवि है नंद दुलारे वाजपेयी और बालकृष्ण राव। देखिए इनका मानना क्या है, ये मानते हैं कि छायावाद के पतन के एकदम बाद यानी कि उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी से ही जो nayi kavita है इसका आरंभ जो है वो हो, हो जाता है, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी से जो है nayi kavita का आरंभ जो है वो हो जाता है, यानी कि इसकी जो शुरुआत है nayi kavita की वो हो जाती है, ठीक है। लेकिन ये मत जो है, ये इनका मत जो है वो उचित नहीं है, आ, क्योंकि अगर हम यहाँ पर बात करें तो nayi kavita में जो आधुनिक भाव बोध यहाँ पर देखने को मिलता है उसका विकास जो, उसका जो विकास है वो हम तब आ, कह सकते हैं कि तब आ, अगर हम उन्नीस सौ सैंतीस की बात करें तो तब से जो है हम आ, नहीं मान सकते हैं, ठीक है। nayi kavita जो है वो अपने सार तत्व में प्रगतिवाद और प्रयोगवाद का विकास होकर के जो है आ, हमारे सामने जो है वो उभर के आती है। एक कवि है लक्ष्मीकांत वर्मा। लक्ष्मीकांत वर्मा मानते हैं इसका जो आरंभ है वो उन्नीस सौ इक्यावन मानते हैं, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यावन माना है क्योंकि अगर हम बात करें इसी वर्ष अज्ञेय के द्वारा जो संपादित अज्ञेय का जो दूसरा सप्तक था, जो दूसरा सप्तक प्रकाशित हुआ था, तो उन अज्ञेय के द्वारा जो है उन्नीस सौ इक्यावन में जो है प्रकाशित हुआ था। और उन्नीस सौ बावन ईस्वी में जो है अज्ञेय ने अपनी कविताओं को नई कविताएँ कहा था। एक कवि है शमशेर, तो शमशेर ने भी इसी समय की कविताओं को जो है nayi kavita कहा है, ठीक है। एक कवि है शंभू सिंह। शंभू सिंह कहते हैं कि जो nayi kavita है तो nayi kavita को प्रयोगवाद से अलग नहीं किया जा सकता। ये मत भी जो है वो उचित नहीं माना जाता है क्योंकि प्रयोगवाद में प्रयोगशीलता की केंद्रीयता है, जबकि nayi kavita में अगर हम बात करें तो nayi kavita में जो है प्रयोग केंद्रीय प्रवृत्ति के रूप में जो है वो यहाँ पर हमें नहीं देखने को मिलता है, ठीक है। एक कवि और है गिरजा माथुर एवं राम स्वरूप चतुर्वेदी। इनकी अगर हम बात करें, ये इनका मानना क्या है कि nayi kavita जो है वो प्रगतिवाद और प्रयोगवाद दोनों की जो है विरासत से निर्मित संश्लेषण की कविता है और nayi kavita जो पत्रिका के प्रकाशन के साथ ही इसका जो आरंभ है वो होता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है आपको इसके अंतर्गत याद रखनी है। अब हम आगे देखते हैं nayi kavita के दौर की परिस्थितियां। आखिर आ, इस nayi kavita के टाइम की, इस समय की परिस्थितियां क्या रही हैं, क्या आखिर कारण रहे हैं, ठीक है।
तो अगर हम इन परिस्थितियों की बात करें तो भारत में जो है स्वतंत्रता के बाद जो आर्थिक विषमता जो है वो यहाँ पर कम हो जाती है। देश के नेतृत्व में जनता की आ, समस्याओं पर पर्याप्त ध्यान नहीं यहाँ पर दिया जाता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो देश में असंतोष, मोह भंग और निराशा की स्थिति जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, ये चीज़ें जो है यहाँ पर इसके कारण रही हैं। nayi kavita के दौर की जो परिस्थितियाँ हैं ये सारी चीज़ें रही हैं। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो है विश्व पूंजी विश्व पूंजीवादी और मार्क्स, मार्क्सवादी जो है ये दो खेमों में जो है बढ़ जाता है, ठीक है। दोनों गुटों में जो है शीत युद्ध की स्थिति बन जाती है। इस दौर में मार्क्सवाद के खिलाफ जो व्यक्ति की स्वतंत्रता है, तो मार्क्सवाद के खिलाफ जो व्यक्ति की स्वतंत्रता का जो नारा है वो आ, कह सकते हैं कि यहाँ पर जो है अधिक बुलंद हो जाता है, अधिक तेज हो जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है यहाँ पर रही हैं, इस टाइम की जो परिस्थितियां हैं वो रही हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर जो सबसे मेन बात है जो आपको याद रखनी है, nayi kavita का नामकरण। आखिर nayi kavita का जो नामकरण है वो किस आधार पर हुआ है, ठीक है। तो nayi kavita के अगर हम नामकरण की बात करें तो nayi kavita के नामकरण के संबंध में जो है विद्वानों में मतभेद है। कई विद्वान जो है वो अपने अपने हिसाब से मानते हैं। ये कहते हैं कि nayi kavita के नामकरण के संबंध में जो विद्वानों का विवाद है वो है कि इसमें नई का अर्थ क्या है और ये विशेषण है या संज्ञा है या अंश है, ठीक है। तो ये जो है इनके बीच विवाद है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है आपको यहाँ पर याद रखनी है। nayi kavita में नई शब्द जो है ये संज्ञा का ही एक अंश है, जो कि अगर हम आज टाइम की, आज के अगर हम आज यहाँ पर अगर बात करें तो ये जो है ये नवलेखन आंदोलन के प्रभाव से निर्मित हुआ हुआ है, ठीक है। 1950 से 60 के दौर में ये कविता, ये जो है आ, कह सकते हैं कि इस कविता, ये जो कविता है वो हमारे बीच सामने यानी कि उभर करके आती है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है रही हैं। अब हम यहाँ पर देखते हैं जो इसके पहले वाले जो हमारा पहला, पहले जो इसके पहले वाली जो क्लास थी वहां पर हमने देखा था कि प्रयोगवाद किसे कहते हैं, प्रगतिवाद किसे कहते हैं। तो प्रयोगवाद और प्रगतिवाद के बारे में जो है हमने वहां पर बात करी थी। तो यहाँ पर हम देखते हैं प्रयोग और प्रयोगवाद और nayi kavita का संबंध यहाँ पर आखिर क्या है, ठीक है, क्या समानताएं हैं यहाँ पर, ये चीजें जो है यहाँ पर देखते हैं। तो प्रयोग प्रगतिवाद की अगर हम बात करें तो प्रगतिवाद के बाद हिंदी कविता में जो है स्वानुभूति एवं कला पक्ष पर जो है ज्यादा यहाँ पर बल दिया गया है। इस दौर में किसी प्रदत्त सत्य का अनुसरण करने की बजाय नए प्रयोग करने पर जो है यहाँ पर बल दिया गया है।
इस प्रवृत्ति के कारण ही यह धारा जो है वो प्रयोगवाद कहलाने लगी है। और आगे की अगर हम बात करें तो आगे आरंभ से ही प्रयोगवाद शब्द को उचित नहीं मानते थे। उन्होंने उन्नीस सौ बावन में जो है nayi kavita शब्द का प्रयोग किया था और उन्नीस सौ चौवन में जगदीश चंद्र गुप्त ने इस नाम से जो है पत्रिका निकाली थी, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है आपको यहाँ पर याद रखनी है। प्रयोगवाद और nayi kavita के बीच आ, में अगर हम बात करें तो प्रयोगवाद और nayi kavita में जो है बीज और वृक्ष का संबंध जो है यहाँ पर हम कह सकते हैं कि आ, यानी कि प्रयोगवाद और nayi kavita जो है इसके बीच जो है बीज और वृक्ष का संबंध जो है वो हम मान सकते हैं, ठीक है। प्रयोगवाद जो जहाँ प्रगतिवाद की प्रतिक्रिया में उपजा आंदोलन प्रतीत होता है, वहीं nayi kavita की अगर हम बात करें तो nayi kavita जो है वो अपने स्वरूप में संश्लेषण एवं समन्वय की कविता जो है ये कहलाती है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है आप यहाँ पर आपको याद रखनी है। और सबसे महत्वपूर्ण चीज यहाँ पर आपको क्या याद रखनी है, यानी कि अगर हम पूरे आधुनिक काल के बा, बारे में अगर हम बात करें तो पूरे आधुनिक काल के से अलग जो है यहाँ पर जितने भी हमने युगों के बारे में बात करी तो उन सभी युगों से अलग यहाँ पर आपको क्या चीजें देखने को मिलती हैं। तो भोगे हुए यथार्थ पर जो है वो बल दिया जाता है, यानी कि अगर हम इसमें बात करें भोगे हुए यथार्थ पर बल, यानी कि nayi kavita में विचारधाराओं की यांत्रिकता से मुक्त होकर अनेक विषयों पर कविताएं जो है यहाँ पर लिखी जाती है और nayi kavita में भोगे हुए यथार्थ को महत्व दिया जाता है। ये एक ऐसा यथार्थ है कि जिसमें आ, कह सकते हैं कि वायवीता नहीं होती है और अनुभव की आंच यहाँ पर जो है आपको देखने को मिलती है, ठीक है। ये अगर हम आ, इस युग के कवियों की बात करें तो ये कवि जो है वो छायावाद छायावादी अति भावुकता व प्रगतिवादी यांत्रिक विचारधारा का जो खंडन करते करके जो है अनुभूति की प्रामाणिकता पर जो है ये इस युग के जो कवि हैं वो बल देते हैं। एक कवि है सर्वेश्वर। सर्वेश्वर कहते हैं कि बिना अनुभूति के कविता नहीं लिखी जाती है, ठीक है। तो देखिए जिन कवियों ने जो चीजें कही हैं, जो पंक्तियां वगैरह हैं, तो ये भी आपको याद में रखनी है, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कि पंक्तियां वगैरह दे देता है कि कौन से कवि की ये पंक्ति है, ठीक है। एक पंक्ति है सर्वेश्वर की, सर्वेश्वर की एक पंक्ति है कि लिपटा रजाई में मोटे तकिए पर धर कविता आ, कविता की कापी, ठंडक से अकड़ी उंगलियों से आ, कलम पकड़ मैंने इस जीवन की गली गली नापी, हाथ कुछ लगा नहीं, कोई भी भाव कम वक्त जगा नहीं, ठीक है। तो ये सर्वेश्वर की पंक्ति है, आपको याद रखनी है, ठीक है। एक सर्वेश्वर की और पंक्ति है, आ, मैं नया कवि हूँ, इसी से जानता हूँ सत्य की चोट कितनी गहरी होती, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है आपको यहाँ पर भोगी हुई यथार्थ पर बल देते हुए इन्होंने जो है सर्वेश्वर ने कहा है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर आ, अगली यहाँ पर जो आपको रचना देखने को मिलती है, यानी कि अगली जो यहाँ पर विशेषता आपको देखने को मिलती है, लघु मानववाद की अवधारणा। लघु मानव की अवधारणा की अगर हम बात करें तो अस्तित्ववादी दर्शन तथा विश्व युद्ध, मशीनीकरण, स्वतंत्रता से मोह भंग आदि ये स्थितियाँ जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलती हैं। इन स्थितियों के प्रभाव में nayi kavita में जो है लघु मानववाद की धारणा जो है वो सामने आती है, वो जो है उभर, उभरती है, ठीक है। लघु मानववाद वही मानव है जो पहले <coughs> सॉरी जो पहले संस्कृति केंद्र में था, किंतु जिसके महत्व में अचानक भारी कमी आई थी, ठीक है। तो ये जो है लघु मानववाद के रूप में जो है कहा जा सकता है। एक कविता है अशोक वाजपेयी की। अशोक वाजपेयी कहते हैं कि हम छोटे लोग चाहे अनदेखे बीत जाए कोई तो देखेगा, हमारी मुट्ठियों में गुलमोहर के फूल थे, कोई तो चीखेगा, हमारे होठों पर कविताएं थी, ठीक है। तो ये जो है ये अशोक वाजपेयी कहते हैं, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पर देखते हैं अगली जो विशेषता है आधुनिक भावबोध है। आधुनिक भावबोध की अगर हम बात करें तो आधुनिक भावबोध जो है वो nayi kavita की केंद्रीय विशेषता जो है देखी जाती है यहाँ पर। जो आधुनिकता भारतेंदु युग की अगर हम बात करें तो भारतेंदु युग से किसी ना किसी रूप में जो है बढ़ती आ रही है। अगर देखिए जब हमने भारतेंदु युग की शुरुआत करी थी तो वहां पर भी हमने देखा था कि कई सारी चीजें जो है भारतेंदु हरिश्चंद्र ने जो है अपनी कविताओं के माध्यम से उन्होंने कई सारी जो है कविताएं लिखी हैं, कई सारी रचनाएं करी हैं और कई सारी इन्होंने जो है निबंध लिखे हैं, ठीक है, उपन्यास लिखे हैं। तो उनमें हमने वहां पर देखा था कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जो है वो अपनी कविताओं के माध्यम से जो है जो समाज में उस टाइम पे जो कुरू कुरीतियाँ फैली हुई थी और जो वहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो अंधविश्वास फैले हुए थे, तो अपनी कविताओं के माध्यम से वो जो है वो समाज में यानी कि समाज को जो है वो जागरूक करने का काम करते हैं और अपनी कविताओं के माध्यम से जो है वो व्यंग्य करते हैं, ठीक है। पश्चिमी जो संस्कृत थी, संस्कृति थी तो उस पर जो है वो व्यंग्य करते हैं, ठीक है। तो वहां से जो है वो हमें आधुनिकता बोध जो है वो देखने को मिलती है, ठीक है। अब अगली विशेषता है शिल्प पक्ष की अगर हम बात करें तो शिल्प पक्ष में यहाँ पर अगर हम बात करें तो आपको भाषा को लेकर के अगर हम यहाँ पर बात करें, छंदों को लेकर के यहाँ पर बात करें कि अभी तक जितने भी युग हमने देखा तो यहाँ पर जो भाषा और छंद, नए उपमान, जो बिंबों को लेकर के काव्य रूप, ये सारी चीजों को लेकर के जो है यहाँ पर आपको अलग क्या देखना है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम भाषा की बात करें तो nayi kavita यानी कि इस टाइम की अगर हम भाषा की बात करें nayi kavita के समय की, तो ये कवि जो है वो भाषा पर अत्यधिक बल देते थे। इसके अनुसार अगर हम बात करें तो व्यक्ति के अनुभव तथा चिंतन की सामर्थ्य उसके भावबोध पर ही निर्भर रहता था। देखिए जैसे हमने भारतेंदु युग में क्या बात करी थी।
कि वहाँ पर अगर हम बात करें कि भारतेंदु युग से अगर हम देखें तो भाषा जो है वो धीरे धीरे कह सकते हैं कि एक नए रूप में जो है वो उभर करके सामने आती है। हमने भारतेंदु युग में क्या बात करी थी कि वहाँ पर दो भाषाओं को लेकर के विवाद था। पहली जो थी वो खड़ी बोली और दूसरी जो थी वो ब्रज भाषा थी। खड़ी बोली जो थी, जो गद्य लिखे जा रहे थे वो खड़ी बोली में लिखने की जो है मांग की जा रही थी, खड़ी बोली में जो है लिखे जा रहे थे और जो पद लिखे जा रहे थे वो ब्रज भाषा में लिखे जा रहे थे, ठीक है। तो ये वहाँ पर जो है आपको दो भाषाओं को लेकर के जो है विवाद देखने को मिलता है, ठीक है। वहीं फिर हम उसके बाद अगर हम बात करें द्विवेदी युग की, तो द्विवेदी युग में आपको क्या देखने को मिलता है कि कुछ कवि जो हैं द्विवेदी युग के, तो कुछ कवियों ने ब्रज भाषा में रचनाएँ करी हैं, लेकिन बहुत कम ही वहाँ पर आपको देखने को मिलता है। यानी कि हम कह सकते हैं कि खड़ी बोली की अगर हम बात करें तो खड़ी बोली की शुरुआत ही हम कह सकते हैं कि द्विवेदी युग से होती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो अगर हम भाषा की बात करें तो भाषा जो है वो धीरे धीरे एक कह सकते हैं कि भाषा पर जो है अधिक बल दे दिया जाता है धीरे धीरे। अगर हम भारतेंदु युग की बात करें तो जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाता है, ठीक है, तो उस अनुसार से जो कवि हैं वो अपनी भाषा पर जो है वो अधिक बल देने लगते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो भाषा है वो ये इस युग के जो कवि हैं ये कवि भाषा पर अत्यधिक बल देते हैं और इनके अनुसार व्यक्ति के अनुभव तथा चिंतन की सामर्थ्य उसके भावबोध पर ही जो है वो निर्भर करती है, ठीक है। इनके यहाँ अगर हम बात करें विचित्र प्रकार के शब्दों को खुला आमंत्रण मिलता है, क्योंकि इनके लिए बात को जो सटीक ढंग से कहना अधिक महत्वपूर्ण होता है और ये नहीं इन्होंने कौन से शब्दों का प्रयोग किया है। इन कवियों ने सहज भाषा के पक्ष में जो है ये कवि जो है खुलकर घोषणाएँ करते हैं, ठीक है। एक कवि है भवानी प्रसाद मिश्र। भवानी प्रसाद मिश्र की एक कविता है, ये कहते हैं कि जिस तरह हम बोलते हैं उस तरह तू लिख और उसके बाद भी हमसे बड़ा तू लिख, ठीक है। तो ये जो है भवानी प्रसाद मिश्र कहते हैं। एक सर्वेश्वर की पंक्ति है, सर्वेश्वर कहते हैं कि बिंब और प्रतीक को मारिए गोली, मेरे साथ बोलिए खड़ी फरुखा बोली, फरुखाबादी बोली, ठीक है। तो ये जो है सर्वेश्वर कहते हैं। nayi kavita की भाषा जो है वो अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू और लोक भाषा के शब्दों का जो निसंकोच यहाँ पर जो है प्रयोग होता है, ठीक है। एक और पंक्ति है, एक पंक्ति ये है कि पिस गया वह भीतरी और बाहरी दो कठिन पाटों बीच, ऐसी ट्रेजेडी है नीचे, tick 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 let me speak, ठीक है।
अब यहाँ पर हम बात करें छंदों को लेकर के जो है आपको यहाँ पर नई कविता में क्या विशेषताएँ देखने को मिलती हैं। छंदों को लेकर के अगर हम विशेषताएं, विशेषताओं की बात करें तो नई कविता जो है वो छंद मुक्त कविता है। देखिए, इसके पहले यहाँ पर आपको एक चीज याद रखनी है कि अगर हम इस नई कविता के पहले के युगों की बात करें तो कहीं पर जो है आपको मुक्तक छंद और प्रबंध का, मुक्तक छंदों पर जो है कहीं किसी युग में आपको ज़्यादा प्रधानता देखने को मिलती है, कहीं पर जो है आपको प्रबंध जो काव्य है उसमें जो है आपको ज़्यादा प्रधानता देखने को मिलती है। लेकिन यहाँ पर आपको, आप सबसे अलग क्या देखेंगे कि नई कविता जो है, नई कविता जो है वो छंद मुक्त कविता है और लय भी यहाँ शब्दों में नहीं बल्कि अर्थों के स्तर पर यहाँ पर जो है देखी जाती है, ठीक है। एक कविता है, कविता ये है कि तुम क्या जानो कितनी लंबी होती है रात अकेली सिसकी की, ठीक है। आ, तो ये चीजें जो है आपका यहाँ पर जो है आपको छंदों को लेकर के देखनी है। देखिए यहाँ पर सिर्फ आपको ये देखना है कि देखिए जैसे जैसे अभी हम समकालीन यानी कि साठोत्तरी कविताएं वगैरह हैं तो उसके बारे में भी हम बात करें कि तो वहाँ पर जो है हम कह सकते हैं कि नई कविता से अलग जो चीजें हैं वहाँ पर आपको बहुत सारी चीजें जो है अलग देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको भाषा और छंदों के बारे में जो है समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि शिल्पों के अंतर्गत, शिल्प पक्ष के अंतर्गत नए उपमान आखिरकार यहाँ पर नई कविताओं में आपको क्या देखने को मिलते हैं। तो नई कविता में जो है प्रयोगवाद की तरह भावबोध की अभिव्यक्ति के लिए नए नए उपमानों का प्रयोग जो है यहाँ पर किया गया है। आ, अगर हम यहाँ पर बात करें कवि है मुक्तिबोध, मुक्तिबोध जैसे कवियों ने जो है प्राचीन व लोक उपमानों पर जो है बल दिया है। अज्ञेय और जगदीश कुमार आदि ये जो है ये इन्होंने उपमानों की ताजगी को प्रोत्साहित किया है। एक पंक्ति है, एक पंक्ति है जगदीश कुमार की। जगदीश कुमार कहते हैं कि चांदनी चंदन सादृश्य हम क्यों कहें, हाथ हमें कमलों सारीखे क्यों दिखे, हम तो कहेंगे कि चांदनी उस सिक्के सी है जिस जिसमें चमक है, खनक गायब है, ठीक है। तो ये जो है ये जगदीश कुमार कहते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है आपको इसके अंतर्गत याद रखनी है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि इस समय के बिंबों को लेकर के जो है आपको यहाँ पर क्या चीजें देखने को मिलती हैं। तो अगर हम नई कविता की बात करें तो नई कविता जो है वो बिंबों पर बहुत अधिक बल देती है। केदारनाथ सिंह ने कहा है कि मैं कविता में सबसे अधिक महत्व बिंब को देता हूँ, ठीक है। केदारनाथ सिंह ने कहा है कि मैंने, मैं जो हूँ कविता में सबसे अधिक महत्व जो है वो बिंब को देता हूँ और यहाँ विराट बिंब नहीं है, सहज जीवन के साधारण बिंब है यहाँ पर, ठीक है। विशेषता यौन जीवन के बिंबों की बहुलता है यहाँ पर, ठीक है। एक एक पंक्ति है, पंक्ति ये है कि जिंदगी दो उंगलियों में दबी सस्ती सिगरेट के जलते टुकड़े की तरह है, जिसे आ, कुछ लम्हों में पी पीकर जो है वो नाली में फूंक दूँगा, ठीक है। तो ये जो है आपको याद रखनी है। अब हम यहाँ पर बात करते हैं काव्य रूपों को लेकर के जो है यहाँ पर आपको क्या विशेषताएं, क्या चीजें जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। काव्य रूपों की अगर हम बात करें तो nayi kavita में आ, हम कह सकते हैं कि दो काव्य रूप जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। एक तो लंबी कविता और एक जो है आपको प्रगीतात्मक यानी कि छोटी कविता, ठीक है। तो ये जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। लंबी कविताओं में अगर हम बात करें तो लंबी कविता में कहीं तो विषय वस्तु ऐतिहासिक है, जैसे अगर हम बात करें धर्मवीर भारती का अंधा युग और कनुप्रिया नरेश मेहता की संशय की एक रात, जबकि कहीं अगर हम बात करें तो विषय वस्तु युगीन भाव जो है वो प्रभावित होते हैं। जैसे अगर हम बात करें अज्ञेय की आसाद बीणा और राजकमल चौधरी की आ, मुक्ति प्रसंग और मुक्ति बोध की अंधेरे में, ये जो है ये आपको यहाँ पर देख देखने को मिलती है। ये कविताएं जो हैं वो लंबी कविताएं और छायावादी कविताओं की तरह जो है ये प्रगीतात्मक नहीं यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। इनका जो निर्माण है वो भावबोध की निरंतरता से नहीं बल्कि जटिल समस्या के समग्र विश्लेषण से हुआ है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है आपको यहाँ पर काव्य रूपों को लेकर के जो है यहाँ पर विशेषताएं रही हैं, ये आपको याद रखनी है। अब अगली विशेषता यहाँ पर आपको सबसे अलग क्या देखने को मिलती है, फंतासी। देखिए अभी तक जितने भी हमने चीजें देखी तो ये फंतासी और व्यंगों नए उपमानों की अगर हम बात करें तो वहां पर इन चीजों के बारे में जो है हमने वहां पर जो है बात नहीं करी थी, यानी कि यह चीजें जो है आपको वहां पर देखने को नहीं मिलती हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम nayi kavita की बात करें तो यहाँ पर जो है फंतासी को लेकर के अगर हम बात करें तो nayi kavita में जो है फंतासी शिल्प का पर्याप्त जो है यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। फंतासी की अगर हम बात करें तो फंतासी वे कल्पना या स्वप्न है जिसमें चेतन जीवन की अपूर्णताओं को मानसिक स्तर पर जो है वो उपलब्ध किया जाता है। मुक्तिबोध एवं श्रीकांत वर्मा ने कहा है कि शिल्पगत प्रयोग प्रभावशाली तरीके से किया है, ठीक है इन्होंने। अब हम यहाँ पर बात करें शिल्पगत शिल्प पक्ष के बारे में अगर हम बात करें व्यंगों को लेकर के जो है आपको यहाँ पर क्या विशेषताएं, क्या चीजें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो व्यंगों की अगर हम बात करें तो यथार्थ बोध से प्रेरित nayi kavita में जो है स्थितियों की भयावहता पर चोट करने की गहरी क्षमता जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। यहाँ पर राजनीतिक मोह भंग की अनुभूति दिखाई देती है, ठीक है। एक पंक्ति है सर्वेश्वर की। सर्वेश्वर कहते हैं कि लोकतंत्र को लाठी लोकतंत्र लोकतंत्र को लाठी में जूते की तरह लटकाए चले जा रहे हैं सभी सीना फैलाए, ठीक है। ये जो है सर्वेश्वर की पंक्ति है। अब हम आगे देखते हैं nayi kavita और लघु मानववाद।
nayi kavita और लघु मानववाद की अगर हम बात करें तो लघु मानववाद जो है वो nayi kavita की केंद्रीय अवधारणा है, जैसा कि अभी हम इसके पहले जो है बात करी थी, जिस पर जो है वो तत्कालीन परिस्थितियां और अस्तित्ववादी विचारधारा का जो है वो गहरा प्रभाव देखने को आपको मिलता है। इसका साधारण सा अर्थ की अगर हम बात करें तो इसका जो अर्थ है कि जहां प्रगतिवादी कविता जो है क्रांति चेता मजदूर को केंद्र में रखती है और प्रयोगवादी जो कविता है वो विद्रोही और प्रयोगधर्मी को जो है वो महत्व देती है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है आपको nayi kavita और लघु मानववाद के बारे में आपको याद रखनी है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि nayi kavita में फंतासी शिल्प है, ठीक है। nayi kavita में फंतासी शिल्प की अगर हम बात करें तो फंतासी वे कल्पना या स्वप्न है जिसके माध्यम से व्यक्ति अपने वास्तविक जीवन की अपूर्ण इच्छाओं की जो है ये प्रतीकात्मक पूर्ति करता है और कल्पना पर आधारित होने के कारण ये जो है ये मनोवैज्ञानिक स्तर पर यथार्थ का अतिक्रमण करता है, ठीक है। मुक्ति बोध है एक कवि है, इन्होंने कहा है, इन्होंने जो है अपने काव्य संबंधी चिंतन में जो है फैंटेसी की विस्तृत विवेचना करी है और बताया है कि अपने मूल अनुभव के अतिरिक्त बहुत सारी अनुभूतियों के शामिल हो जाने पर जो कविता है वो कविता में फैंटेसी का गुण जो है वो पैदा होता है, ठीक है। और एक विशेष अर्थ में ये जो है प्रत्येक रचना जो है वो फंतासी होती है, फंतासी जो है वो कहलाती है, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पर बात करते हैं आगे समकालीन कविताओं वगैरह के बारे में, जो आपकी समकालीन कविताएं, साठोत्तरी कविताएं वगैरह जो हैं इसके बारे में, ठीक है। समकालीन कविता, देखिए समकालीन कविता की अगर हम बात करें, देखिए अभी तक हमने क्या बात करी आधुनिक काल के अंतर्गत की, हमने आधुनिक काल के अंतर्गत देखा कि कौन-कौन से जो कवि हैं, कौन-कौन से कवि जो हैं आधुनिक काल के अंतर्गत आते हैं, कौन-कौन से युग जो हैं आधुनिक काल के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक और धारा जो वो चलती है, एक और युग चलता है, समकालीन कविता। समकालीन कविता की अगर हम बात करें तो nayi kavita के बाद जो साहित्यिक आंदोलन जो है वो मुख्य रूप से कम दिखते हैं, यहाँ पर आपको कम दिखाई देते हैं। कई साहित्यिक प्रवृत्तियां जो हैं वो समानता रूप में बनी हुई हैं। समान तौर पर अगर हम बात करें तो 1960 ईस्वी के बाद की संपूर्ण जो जितनी भी आपको कविताएं हैं, जितनी भी कविताएं देखने को मिलती हैं वो जो है वो समकालीन कविताएं हैं। देखिए अभी तक हमने वहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर आपको याद रखना है, nayi kavita के अंतर्गत हमने क्या बात करी थी कि उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचास के बाद यानी कि स्वतंत्रता के बाद की कविताएं वगैरह जो चीज़ें लिखी जा रही थी उन्हें जो है nayi kavita के रूप में जो है कहा जाता था, nayi kavita के रूप में जो वो हमारे सामने आती थी, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम समकालीन कविता की बात करें, समकालीन कविता, तो हम कह सकते हैं कि 1960 के बाद 1960 के बाद जितनी भी कविताएं लिखी जा रही थी, जितनी भी कविताएं होती थी, जो चीज़ें जो है वो लिखी जाती थी वो समकालीन कविता जो है वो कही जाती थी, ठीक है। इसके अंतर्गत कई प्रकार की प्रवृत्तियां जो है वो विकसित होती हैं। जैसे अगर हम बात करें अकविता, जनवादी कविता, नवगीत आंदोलन, ये सारी चीजें जो है, ये सारी विशेषताएं जो है यहाँ पर विकसित हो, विकसित होती हैं। इसके अतिरिक्त कुछ गौण प्रवृत्तियां जैसे यहाँ पर विकसित होती हैं। अगर हम बात करें विचार कविता, बीट कविता, ना ना कविता, ठीक है, ये जो है यहाँ पर विकसित होती हैं समकालीन कविता के अंतर्गत, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर हम बात करते हैं आ कविता या साठोत्तरी कविता। आ कविता या साठोत्तरी कविता की बात करें तो आ कविता जो 1960 ईस्वी के बाद जो विकसित हुई जो कविता है, विकसित हुआ जो आंदोलन है, इसे प्रतिष्ठित करने की पहली कोशिश जो है वो उन्नीस ईस्वी में एक कवि है जगदीश चतुर्वेदी। तो जगदीश चतुर्वेदी के प्रारंभ नामक जो काव्य है वो इसमें जो है संकलन होता है, इसमें जो है संकलन में हुई है। कब आ कविता जो है, आ कविता का सबसे प्रसिद्ध अगर हम काव्य की बात करें, काव्य ग्रंथ जो है वो विजय है, ठीक है, जिसमें अगर हम बात करें तो तीन रचनाकारों गंगा प्रसाद विमल और जगदीश चतुर्वेदी तथा श्याम परमार जो है तो इन्होंने जो है रचनाएं संकलित करी हैं, ठीक है। इस आंदोलन में अगर हम बात करें तो अन्य प्रमुख कवि भी जो है रहे हैं। जैसे अगर हम इस आंदोलन की कवियों की बात करें तो धूमिल, राजकमल चौधरी और मोना गुलाटी, सौमित्र मोहन और मुद्रा राक्षस, ये जो है ये कवि रहे हैं। इसके अलावा अगर हम इस युग के कवियों की बात करें तो कैलाश वाजपेयी, श्रीकांत वर्मा और सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की कुछ कविताएं भी जो है आपको यहाँ पर इस आंदोलन के अंतर्गत जो है आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर हम एक और चीज देखते हैं आ कविता के अंतर्गत। आ कविता को कहीं कहीं पर जो है वो साठोत्तरी कविता भी कहा जाता है और साठोत्तरी कविता के दो अर्थ हैं, ठीक है। एक अर्थ जो है वो समान अर्थ में 1960 ईस्वी के बाद की जो जितनी भी कविताएं हैं, तो 1960 ईस्वी के बाद की जितनी भी कविताएं हैं तो इनमें जो है वो शामिल होती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है आपको यहाँ पर याद रखनी है, ठीक है। अब यहाँ पर एक और चीज यहाँ पर हम देखते हैं कि आ कविता आंदोलन जो है वो भारतीय समाज की परिस्थितियों से स्वभावतः जो उपजा हुआ जो आंदोलन है उसे जो है आ कविता के रूप में देखा गया है। ये जो है ये पश्चिम के बौद्धिक बौद्धिक प्रभावों से जो है ये निर्मित होता है, यानी कि पश्चिमी पश्चिम के जो बौद्धिक प्रभाव थे तो उससे जो है ये विकसित होता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है आपको आ कविता और साठोत्तरी कविता के बारे में जो है आपको समझ में आ रही आ, आ गई होंगी। अब हम आगे बात, बात करते हैं आ कविताओं की, आ कविता की विशेषताओं के बारे में। आ कविता की विशेषताओं के बारे में।
देखिए, जितनी भी चीजें हैं आपको पीडीएफ के अंतर्गत मिल जाएंगी, ठीक है। आ कविता की अगर हम विशेषताओं की बात करें तो यहाँ पर जो है आ कविता को जो है मुख्य रूप से आवागार्द जो है कहा जाता है, आवागार्द लेखक जो है कहते हैं। आवागार्द की अगर हम बात करें तो आवागार्द लेखक की साधारण पश्चिमी साहित्य जो है यहाँ पर देखने को मिलता है। इसका अगर हम इसके अर्थ की बात करें तो इसका जो शाब्दिक अर्थ है वो सेना की अगली टुकड़ी, जिस प्रकार सेना की अगली टुकड़ी सर्वाधिक आक्रामक तथा विध्वंसक होती है, वैसे ही आ कविता जो है, आ कविता में भी जो है सामाजिक राजनीतिक आदर्शों व विचारधाराओं के प्रति जो है विध्वंस का भाव जो है आपको देखने को मिलता है, ठीक है। आ, एक कविता है कैलाश वाजपेयी की। कैलाश वाजपेयी कहते हैं कि पर जब सभी कुछ ऊल की जुनूल है, सोचना फिजूल है, ठीक है। आ कविता की दूसरी विशेषता जो यहाँ पर आपको देखने को मिलती है, आ कविता जो है वो विचारधाराओं तथा विचारों की विदाई की कविता है। ये कविता जो है वो राजनीतिक विचारधारा को उपयोगी नहीं मानती है और लोकतंत्र, समाज व जैसे तमाम जो शब्द हैं तो इन कवियों के लिए जो है ये जो है निरर्थक माने जाते हैं, ठीक है। एक कवि हैं जगदीश चतुर्वेदी। जगदीश चतुर्वेदी ने जो है प्रारंभ की भूमिका में ही इन्होंने लिखा है कि राजनीतिक विचारों पर काव्य रचने रचने का जमाना जो है वो लद चुका है। यह कहने में मुझे कोई अड़चन नहीं है कि किसी भी कुंठित या ग्रस्त राजनीतिक विचारधारा में जो है हमारा विश्वास नहीं है। कैलाश वाजपेयी ने ये जो है लिखा है। इन्होंने अपनी प्रसिद्ध कविता परास्त बुद्धिजीवी का वक्तव्य में जो है ये आ, यही भाव बोध जो है लिखते हैं, यही भाव बोध जो है देखने को मिलता है। एक इनकी पंक्ति है, ना हमारी आंखें हैं आत्मरत, ना हमारे होठों पर शोक गीत, जितना कुछ उब सके ऊब लिए हमें अब किसी भी व्यवस्था में डाल दे, ठीक है। तो ये जो है आ, ये कैलाश वाजपेयी की जो है ये कविता है, ठीक है। अब यहाँ पर हम आगे देखते हैं, यहाँ पर आपको अगली क्या विशेषता लघु मानववाद के अंतर्गत देखने को मिलेगी। यहाँ पर जो है कविता के अंतर्गत क्या विशेषता जो है आपको देखने को मिलेगी। लघु मानववाद की जो चेतना है वो नई चेतना में जो निरर्थक निरर्थकता बोध जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर और अधिक तीव्र चीजें जो है यहाँ पर हम कह सकते हैं कि लघु मानव की जो चेतना है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलती है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर आपको अगली चीज क्या देखनी है, क्या याद रखनी है इसके अंतर्गत। अब यहाँ पर हम देखते हैं जनवादी कविता। देखिए जनवादी कविता की अगर हम बात करें तो जनवादी कविता आखिर कहते किसे हैं। समकालीन कविता में उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी के आसपास एक नवीन प्रवृत्ति जो है वो हमारे सामने उभर करके आती है। यह जो है तेजी से उभर के करके आती है और जिसे क्या कहा गया है वो जनवादी कविता कहा गया, ठीक है।
ये प्रवृत्ति जो है वो बाहरी तौर पर नवीन प्रतीत होती रही है। आ, लेकिन अगर हम बात करें ये जो है ये पहले से चली आ रही प्रवृत्तियों का एक हम कह सकते हैं कि एक नया कह सकते हैं कि नव्य प्रस्फुटन मात्र जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अगली चीज क्या याद रखनी है, इसके बाद अगर हम इस जनवादी कविता के अगर हम पहले चरण की बात करें तो उन्नीस सौ कभी कभी जो है आपके एग्जाम में जो है आ सकता है कि इससे जो है कौन कौन से चरण जो है इसके बीच आते हैं। तो पहला चरण जो है वो उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ पचहत्तर तक जो है चलता है और इस चरण में संसदीय लोकतंत्र तथा देश की राजनीतिक जो स्थितियां हैं तो उन स्थितियों के प्रति तीव्र आक्रोश जो है यहाँ पर आपको दिखाई देता है। एक पंक्ति है धूमिल की, पंक्ति ये है कि अपने यहाँ संसद तेली की वह घानी है जिसमें आधा तेल और आधा पानी है। पेशेवर हाथों और फटे हुए जूतों के बीच कहीं ना कहीं एक अदत आदमी है, ठीक है। तो ये जो है धूमिल धूमिल की पंक्ति है। यहाँ पर आपको दूसरा चरण की अगर हम बात करें तो दूसरा चरण जो है वो 1975 के बाद जो है देखने को आपको मिलता है जनवादी कविता के अंतर्गत। ये जो चरण है इस चरण में आपातकाल के दौरान सत्ता के दमन के चित्र जो है यहाँ पर आपको अधिक मात्रा में दिखाई देते हैं। आजादी का हनन कैसे हो रहा था और इसके अनेक चित्र जो है वो कवियों ने प्रस्तुत करे हैं। एक पंक्ति है रघुवीर सहाय की। रघुवीर सहाय कहते हैं कि मैं क्या कर रहा था जब मैं मरा, मुझसे ज्यादा तो तुम जानते आ, जानते लगते हो, तुमने लिखा मैंने आ, कहा था स्वाधीनता, शायद मैंने कहा था बचाओ, ठीक है। तो ये जो है रघुवीर सहाय की पंक्ति है, रघुवीर सहाय ने जो है लिखा है, ठीक है। अब हम यहाँ पर देखते हैं नवगीत आंदोलन के बारे में। नवगीत आंदोलन की अगर हम बात करें तो नवगीत जो है वो यहाँ पर हम देख लेते हैं नवगीत आंदोलन, ठीक है। नवगीत आंदोलन की अगर हम बात करें तो ये जो है नवगीत समकालीन हिंदी कविता की एक प्रमुख विशेषता जो है ये देखने को आपको मिलती है। इसके इसके आरंभ की अगर हम बात करें तो इसका आरंभ कब हुआ, इस प्रश्न पर जो है वो काफी विवाद है। कुछ विद्वान जो है वो अलग-अलग तरीके से मानते हैं, लेकिन अगर हम इसकी बात करें तो ये जो है ये मोटे तौर पर अगर हम इसकी बात करें तो मोटे तौर पर इसे जो है नवलेखन या nayi kavita के दौर से जो है ये संबंधित माना जाता है, ठीक है। ये जो आंदोलन है ये nayi kavita के दावे के विरोध में जो है उपजा हुआ था और nayi kavita के समर्थक जो है मानते हैं कि आधुनिक भावबोध पर आधारित कविताओं की विषय वस्तु जो है इतनी यहाँ पर जटिल व विश्लेषणा विश्लेषणा विश्लेषणात्मक जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलती है।
इसकी अभिव्यक्ति जो है वो गीतों के माध्यम से नहीं हो, हो सकती। गीत की रचनाओं की अगर हम बात करें, गीत की रचना के लिए जो तीव्र भावुकता, रोमांच, रोमानियत और प्रवाह जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं, वो आधुनिक काव्यानुभव से जो है यहाँ पर सुसंगत नहीं आपको देखने को, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अगली चीज क्या याद रखनी है, नवगीत आंदोलन की विशेषताएं। नवगीत आंदोलन की विशेषताओं की अगर हम बात करें तो ये जो है पहली विशेषता आपको यहाँ पर ये देखने को मिलती है कि आज़ादी तथा सभी विचारधाराओं के प्रति जो है यहाँ पर मोह भंग या फिर नैराश्य का भाव जो है यहाँ पर नवगीत के केंद्र में रहता है, ठीक है। ये वही भाव है जो nayi kavita में भी जो है उपस्थित था, ठीक है। एक वीरेंद्र मिश्र कवि हैं, इनकी एक पंक्ति है, पंक्ति ये है कि जलती ना कोई आग है, छिड़ता ना कोई राग है, केवल सुलगती है चिता इस गीत के आकाश में, ठीक है। तो ये जो है वीरेंद्र मिश्र की कविता है, पंक्ति है। यहाँ पर आपको दूसरी चीज, दूसरी विशेषता जो है नवगीत आंदोलन के अंतर्गत क्या देखने को मिलती है, कहीं कहीं पर जो है नवगीतकारों में क्रांतिकारी मानसिकता जो है आपको दिखाई देती है। इसके भर, इससे जो है भरकर वे क्रांति की हम कह सकते हैं कि क्रांति की सुगबुगाहट जो है वो व्यक्त दिखाई देती है। यहाँ पर एक रमेश रंजक एक कवि हैं, इनकी पंक्ति है कि भूमि पर, मन पर, बदन पर अमावस का बसेरा, चंद लोहे की छंदों में बंद है युग का सपेरा, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है आपको यहाँ पर याद रखनी है। अब हम आगे बात करते हैं समकालीन हिंदी कविता। समकालीन हिंदी कविता यानी कि 1980 के बाद की जो कविताएं हो रही थी, अभी तक हमने क्या क्या देखा, आ, nayi kavita और साठोत्तरी कविता। यानी कि nayi kavita के बारे में हमने क्या देखा कि 1950 के बाद की जो कविताएं वगैरह लिखी जा रही थी, यानी कि स्वतंत्रता के बाद की जो कविताएं वगैरह लिखी जा रही थी, तो उन्हें जो है वो हम nayi kavita के रूप में जो है देखते हैं, ठीक है। nayi kavita के रूप में जो है वो हमारे सामने उभर करके आती है। वहीं हमने साठोत्तरी कविता की क्या बात करी कि 1960 के बाद की जितनी कविताएं लिखी जा रही थी, जो चीजें जो है लिखी जा रही थी, उन्हें जो है साठोत्तरी कविता के रूप में जो है उन्हें कहा जाता था, ठीक है। अब हम यहाँ पर बात करते हैं समकालीन हिंदी कविता, यानी कि 1980 के बाद की जो कविताएं थी, ठीक है। 1980 के बाद की अगर हम कविताओं की बात करें, यानी कि समकालीन हिंदी कविता जो है इसे क्यों कहा गया है, तो समकालीन हिंदी कविता की संवेदना जो है, संवेदना का फलक जो है वो बहुत हम कह सकते हैं कि बड़े पैमाने पर और बहुआयामी जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। यह जो है विभिन्न राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक प्रक्रियाओं को जो है अपने भीतर समाहित करती है। इसमें आपको जो है पूंजीवाद और भूमंडलीकरण से लेकर के सांप्रदायिकता तक की स्थितियां जो है यहाँ पर आपको इसके अंतर्गत समकालीन कविता के अंतर्गत जो है देखने को मिलती हैं, ठीक है।
ये सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं। ये जो है अपनी बहु आयामिता में किसान, आदिवासी, दलित और स्त्री, वृद्ध, बच्चे आदि जो है यहाँ पर सभी को शामिल करती हैं। देखिए अभी हम देखेंगे आदिवासी विमर्श के बारे में हम देखेंगे, दलित विमर्श, दलित स्त्रियां, स्त्री विमर्श, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में जो है अभी हम आगे बात करेंगे। देखिए आपने जो है कई सारे उपन्यास पढ़े होंगे, कई सारे उपन्यासों की अगर हम बात करें, आदिवासी विमर्शों के बारे में जो है आपने कई उपन्यास पढ़े होंगे, दलित विमर्श में जो है आपने कई सारे उपन्यास पढ़े होंगे, स्त्री विमर्श में जो है कई सारे उपन्यास पढ़े होंगे। वृद्धों के वृद्धों को लेकर के अगर हम बात करें तो जैसे मुंशी प्रेमचंद की अगर हम बात करें तो मुंशी प्रेमचंद की भी जो है काफ़ी सारे ऐसे उपन्यास हैं। जैसे आपको वृद्धों को लेकर के जो है आपको काफ़ी चीज़ें जो है आपको देखने को मिलती हैं। एक इनका उपन्यास है मुंशी प्रेमचंद का बूढ़ी काकी, आप सभी ने जो है पढ़ा होगा। तो उसमें जो है वृद्धों को लेकर के जो है क्या स्थितियां हैं आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है अभी हम आगे बात करेंगे। आपके सिलेबस में भी जो है कई सारे उपन्यास दिए हुए हैं, तो उनके बारे में जो है हम आगे बात करेंगे, पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको ये ये चीज़ें जो है समकालीन हिंदी आ, हम कह सकते हैं समकालीन हिंदी जो कविता है, यानी कि उन्नीस सौ उन्नीस सौ अस्सी के बाद की जो कविताएं वगैरह हैं, तो इसके अंतर्गत जो है आपको ये सारी चीज़ें जो है देखने को मिलती हैं, ठीक है। समकालीन कविता और भूमंडलीकरण की अगर हम यहाँ पर बात करें, भूमंडलीकरण, समकालीन कविता और भूमंडलीकरण की अगर हम बात करें तो समकालीन कविता पूंजीवाद की ताकत की पहचान करती है और ये जो है ये रेखांकित करती है कि भूमंडलीकरण ऐसी परिघटना है जहां कुछ देश और पूंजी की शक्ति के सहारे बिना आ, हम कह सकते हैं कि सामरिक हथियारों के ही दुनिया के जो है कई देशों को जो है आर्थिक स्तर पर गुलाम बनाते हैं। एक पंक्ति ये है कि एक पंक्ति है कि युद्ध भूमि में कोई तोप नहीं है, कोई हथियार नहीं है, सामने सिर्फ एक बाजार है, कोई एक बाजार है, कोई भी बता सकता है युद्ध में किसी जीत हो, किस, किसी जो है, किसकी जो है वो जीत, ठीक है। ये जो है विमल कुमार की कविता है, ठीक है। अब यहाँ पर हम अगली चीज देखते हैं, समकालीन कविता और विभिन्न विमर्श। जैसे हमने बात करी यहाँ पर हम देखेंगे कि स्त्री विमर्श, आदिवासी विमर्श और साथ ही साथ जो है यहाँ पर हम कई सारी चीज़ें जो है देखेंगे, ठीक है। तो समकालीन कविता और विभिन्न विमर्शों के बारे में अगर हम यहाँ पर बात करें तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं समकालीन कविता।
समकालीन कविता और विमर्श। समकालीन कविता और विमर्शों की बात करें यहाँ पर जो है, समकालीन कविता जो है अपने समय के जो है विभिन्न विमर्शों से अंतर्वास करती है और उत्तर आधुनिकता, दलित विमर्श, इस स्त्री विमर्श, तो ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पर हम देखेंगे। सबसे पहले अगर हम उत्तर आधुनिकता की बात करें तो उत्तर आधुनिकता जो है वो अंतवादी दर्शन है और उसमें जो है इतिहास के अंत, विचारधारा का अंत जो है, कविता का अंत, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पर आपको उत्तर आधुनिकता के अंतर्गत दिखाई देती हैं। समकालीन कविता जो है वो इस अंत, हम कह सकते हैं कि इस अंतवादी दर्शन के जो है ये प्रतिकार की कविता है। एक पंक्ति है, पंक्ति ये है कि अंत में मित्रों इतना ही कहूँगा कि अंत महज एक मुहावरा है जिसे शब्द हमेशा अपने विस्फोट से विस्फोट से जो है वो उड़ा देते हैं और बच रहता है हर बार, ठीक है। तो ये पंक्ति है, आपको याद रखनी है। अब यहाँ पर हम देखें देखते हैं स्त्री विमर्श, जो यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण समकालीन कविता के अंतर्गत हम कह सकते हैं कि सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पर जो है आपको याद रखना है, यानी कि स्त्री विमर्श और जो दलित विमर्श है, आदिवासी विमर्श है, ठीक है। तो यह ये जो है यहाँ पर आपको याद रखनी है, ये जो है महत्वपूर्ण हो जाते हैं, ठीक है। देखिए स्त्री विमर्श की अगर हम बात करें तो स्त्री विमर्श जो है वो हिंदी साहित्य में स्त्री लेखन मुख्य रूप से अगर हम बात करें तो गद्य साहित्य में हुआ है और इसमें जो है इसका मुख्य क्षेत्र जो है वो उपन्यास और कहानी में जो है वो देखने को मिलता है, ठीक है। अगर हम बात करें पिछले कुछ वर्षों में अगर हम बात करें तो इसने जो है आलोचना व आत्मकथा के क्षेत्र में भी जो है बहुत बहुत सी चीज़ें जो हैं आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं, बहुत सारे सुधार जो हैं वो यहाँ पर आपको देखने को। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसके अलावा जिस रचनात्मक क्षेत्र में स्त्री लेखन का मजबूत स्वर उभरा है वो कवि वो कविता जो है वो समकालीन हिंदी कविता के परिदृश्य और पुरुष कवियों के साथ साथ स्त्री कवि स्त्री कवियों की भी उपस्थिति जो है यहाँ पर आपको लगातार देखने को मिलती है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करें आ, कुछ अगर हम बीते हुए कुछ दशकों की अगर हम बात करें तो कुछ दशकों में जो है क, जो कवित्रियां हैं इन कवित्रियों ने स्त्री कविता के फलक को जो है वो बहुत हम कह सकते हैं कि बड़े पैमाने पर जो है यानी कि विस्तृत किया है। इसकी आ, हम कह सकते हैं कि इसके एक धार को जो है इन्होंने तीक्ष्ण किया है और उसके स्वर को जो है वो संघर्षपूर्ण बनाया है, ठीक है। यहाँ पर आपको समकालीन स्त्री कविता जो है वो रचनाओं को तोड़ती है और जो पितृ सत्तात्मक और पुरुष समाज है तो पितृ सत्तात्मक और पुरुष समाज ने जो है सदियों में स्त्री जाति पर जो है वो जो आ, हम कह सकते हैं कि जो स्त्रियों को जो कमज़ोर करने की जो चीज़ें थी तो उन्होंने जो है यानी कि हम कह सकते हैं कि स्त्रियों को जैसे समझा जाता है कि ये सिर्फ हम कह सकते हैं कि कई सारे घरों में जो है आज भी होता है कि स्त्रियों को जो है पढ़ाई का अवसर नहीं दिया जाता है, स्त्रियों को घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाता है, पढ़ने का उन्हें जो है कोई मौका नहीं दिया जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो है आज भी कहीं कहीं पर देखने को मिलती हैं, हालांकि काफ़ी चीज़ों में जो है सुधार भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको याद रखनी है स्त्री विमर्श के अंतर्गत। अब हम यहाँ पर बात करते हैं दलित विमर्श। दलित विमर्श देखिए, दलित विमर्श की अगर हम यहाँ पर बात करें तो आ, हिंदी में आ, दलित कविता का आरंभ जो है वो 1914 ईस्वी में 1914 ईस्वी में एक पत्रिका है सरस्वती पत्रिका, ठीक है, सरस्वती पत्रिका। तो सरस्वती पत्रिका में जो है प्रकाशित हीरा डोम के हीरा डोम की कविता अछूत की शिकायत से जो है माना जाता है, ठीक है। तो यह भी जो है आपको याद रखना है, हीरा डोम, हीरा डोम की जो कविता है अछूत की शिकायत है। तो हिंदी में दलित कविता का जो आरंभ है वो 1914 ईस्वी में एक सरस्वती पत्रिका का जो प्रकाशन हुआ था, सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हीरा डोम की एक कविता है अछूत की शिकायत, तो इससे जो है माना जाता है। हालांकि अगर हम बात करें तो कई दलित चिंतकों के अनुसार अगर हम बात करें तो अछूतानंद हिंदी के पहले दलित कवि हैं और इन्होंने जो है 1970 तक तक की दलित कविता को जो है केंद्रीय स्वर अंबेडकर की स्तुति जो है यहाँ पर मानी जाती है, ठीक है। लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करें आठवें दशक के आसपास आसपास की, तो आठवें दशक से दलित कविता का जो स्वर है वो बदलने लगता है और उसमें दलित वर्ग की पीड़ा का जो विद्रोह है विद्रोह है उस दलित वर्ग की पीड़ा एवं विद्रोह की भावना जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको याद रखनी है। अब हम आगे बात करते हैं अगला जो विमर्श है, अगले अगर हम विमर्श की बात करें आदिवासी विमर्श, आदिवासी विमर्श की अगर हम बात करें, देखिए यहाँ पर आपको जो चीज़ें एग्जाम के point of view से जो महत्व है वही चीज़ें जो है यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ और जितनी भी चीज़ें हैं आपको पीडीएफ के अंतर्गत ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। आदिवासी विमर्श की बात करें तो आदिवासी विमर्श का मूल लक्ष्य जो है उन का, उन कारणों की खोज है जिनके कारण आदिवासी अस्मिता संकट में है और आदिवासी अपना जल जंगल को जंगल और जीवन छोड़ने को जो है वो विवश है। पूंजीवादी एवं हम कह सकते हैं कि वर्चस्ववादी सत्ता जो है वो किस प्रकार आदिवासी समाज का शोषण करती है और उसके हितों को हाशिए पर डाल देती है तथा भूमंडलीकरण की प्रक्रिया में जो है वो किस प्रकार आदिवासियों आदिवासियों की जीवनदायी शक्तियों एवं स्रोतों का जो है वो विनाश करती है। आदिवासियों को जो है पलायन एवं विस्थापन के लिए हम कह सकते हैं कि विवश करती है। ठीक है तो इसका जो सूक्ष्म विश्लेषण है वो आदिवासी विमर्श में जो है वो हमें देखने को मिलता है। ठीक है, समकालीन हिंदी कविता में जो है आदिवासी विमर्श का स्वर जो है वो हमें दिखाई दे, देता है। और एक उदाहरण है, एक पंक्ति है निर्मला पुतुल की, निर्मल, निर्मला पुतुल की ये पंक्ति है कि धरती के इस छोर से उस छोर तक मुट्ठी पर चावल मुट्ठी भर जो है चावल लिए दौड़ती हाँफती भागती तलाश रही हूँ, निरंतर अपनी जमीन अपना घर अपने होने का अर्थ है। ठीक है, तो ये पंक्ति जो है आपको याद रखना है, निर्मला पुतुल की जो है ये पंक्ति। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो है आपको याद रखनी है। आदिवासी विमर्श और जितने भी जो है हमने आदिवासी स्त्री विमर्श और दलित विमर्शों के बारे में जो है जो हमने बात करी। ठीक है, तो आज का सेशन जो है वो हम यहीं तक रखते हैं। यानी कि हमने आधुनिक काल के अंतर्गत जितनी भी जितने भी युग हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, जो कवि हैं, तो उसके बारे में जो है हमने बात करी। तो आधुनिक काल के अंतर्गत हम कह सकते हैं कि ये जो है आज लास्ट लेक्चर था। इसके बाद जो है आपके सिलेबस में और जो चीज़ें हैं यानी कि उपन्यासों उपन्यास वगैरह जो है उसके बारे में जो है हम बात करेंगे। ठीक है, वहाँ पर जो उपन्यासों के अंतर्गत जो है आपको मुंशी प्रेमचंद के जो है कई सारे उपन्यास देखने को मिलेंगे, कई सारे जो कवि हैं उनके उपन्यास जो है देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों के बारे में जो है हम अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। और आज जो है वो आ, हम कह सकते हैं कि आधुनिक काल से संबंधित जितने भी योग हैं उन सारी चीज़ों के बारे में जो है हमने बात करी। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा देख लेते हैं आधुनिक काल के अंतर्गत हमने आखिर क्या क्या चीज़ें देखी। लास्ट में हम यहाँ पर आधुनिक काल, तो हमने सबसे पहले क्या बात करी थी, भारतेंदु युग, भारतेंदु युग। फिर इसके बाद हमने देखा था द्विवेदी युग। देखिए इन सभी के बारे में जो है हमने डिटेल से जो है इसकी जो प्रीवियस क्लासेस थी इससे पहले, तो उन सारी क्लासेस में जो है हमने बात करी थी। इसके बाद जो है हमने देखा था छायावाद, छायावाद के बाद प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद।
और आज जो हमने देखा वो nayi kavita, साठोत्तरी कविता, समकालीन कविता के बारे में जो है आज हमने बात करी, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये सारी चीज़ें जो है आपको समझ में आई होंगी। अब बात करते हैं अगली क्लास में, यानी कि मिलते हैं अगली क्लास में कल। और कल जो हम पढ़ने वाले हैं वो उपन्यास वगैरह जो है आपके आपके जो सिलेबस में मेंशन है, ठीक है, तो उसके बारे में जो है हम बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन जो है वो हम यहीं तक रखते हैं। सभी को बाय बाय, thank you.